If the pair of the lines ax square plus 2a plus bxy plus by square is equal to 0 lie along the diameter of a circle, तो मीन्स लेट से इन दोनों लाइन का जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा ये होगा, है ना? और उसके बाद ये दो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, जो सेंटर से पास करती हैं इस तरीके से, है ना, ये पास कर ली। अब इसको सेंटर अज्यूम करते हुए हमने एक सर्कल ड्रॉ किया, ठीक है, ये हमारा सर्कल है, ओके। अब हमें क्या गिवन है, हमें एक इंपॉर्टेंट बात गिवन है, क्या गिवन है, see divide the circle into four factors such that the area of one of the sector is thrice the area of the another sector. तो हमें पता है अगर ये वाला एरिया मेरा A होगा तो ये वाला एरिया भी A होगा, और अगर ये वाला एरिया B होगा तो ये वाला एरिया भी B होगा। तो मीन्स हमें गिवन है कि area of one of the sector is thrice the area of the another sector. तो मीन्स हमें गिवन है कि B is three times of A, और हमें पता है B is three times of A, और हमें पता है सर्कल के अंदर का एरिया है, तो ऑब्वियसली कि जो एरिया होता है वो एंगल के रेशियो में होता है, तो ये पूरा एंगल अगर 180 डिग्री है तो ये एंगल भी क्या होंगे, वन रेशियो थ्री में होंगे हमारे। तो मीन्स टोटल 180 को अगर मैं वन रेशियो थ्री में डिवाइड करूंगा तो ये वाला एंगल हमारा हो जाएगा 45 डिग्री और ये वाला हो जाएगा हमारा 135 डिग्री। तो मीन्स हम यहाँ से बोल सकते हैं कि जो हमारी पैरेलल स्ट्रेट लाइन, जो ये हमारा पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, इनके बीच में एंगल कितना है, 45 डिग्री का एंगल है। अब हमें एक और इंपॉर्टेंट चीज पता है कि जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होती है उनके बीच का एंगल क्या होता है, वो होता है two times of root h square minus a b upon में आता है ए प्लस बी, ओके। और ये वैल्यू किसके इक्वल होती है, tan ऑफ थीटा के इक्वल। अब यहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी है, 45 डिग्री है, है ना। तो उस केस में क्या जाएगा, tan 45 डिग्री आ जाएगा यहाँ पे। अब h की जगह क्या आएगा, h की जगह आ जाएगा यहाँ पे टू एच एक्स वाई होता है, तो आ जाएगा a प्लस बी का होल स्क्वायर, तो आएगा two times of root of अंदर आ गया हमारे पास में a प्लस बी का whole square minus a b की जगह क्या आएगा, माइनस ए बी ही आएगा, ठीक है, माइनस में ए बी आ गया, ठीक है। अब अपॉन में क्या आएगा अगर हम देखेंगे तो अपॉन में आ जाएगा ए प्लस बी जगह ए प्लस बी और यहाँ आ गया वैल्यू इक्वल टू वन। अब क्या करता हूँ मैं सिंप्लीफाई करने के लिए दोनों साइड होल।
पूरा वीडियो सॉल्यूशन देखें Doubtnut app पर।